पूरे देश की जनता के दिमाग में एक सवाल है कि दुबई दुबई के अंदर जो है इतनी बाढ़ कैसे आ गई? रेत का टिब्बा कहते हैं देसी भाषा में कि उस रेत के टिब्बे में बाढ़ क्यों कर आ गई? और फिर दूसरी बात है, राजस्थान के एक, एक इलाके में देखा गया है कि जो है अपनी ज़मीन धस गई है नीचे नीचे बैठने लगी, चाहे किसी का ढूंढ हो चाहे किसी का मकान किमें भी हो, वो नीचे बैठने लग गया। फिर दूसरी बात बात आवा है कि भाई आर्टिफिशियल बारिश करवाई जा सका है। तो हम पहुंचे हैं doctor Devendra Balara, doctor dot dot के पास। वो बताते हैं कि भाई इस पीछे इस चीज़ के पीछे षड्यंत्र के है, इसके चीज़ के पीछे के कारण हो उसका है, या बारिश ल्याई गई है या कुदरती हुई है या कल्चर, क्या कहते हैं उसको, नेचर के साथ छेड़छाड़ है। सारी बात पूछांगे। नमस्कार जी डॉक्टर साहब,
राम राम भाई, राम राम जी।
कैसे हो जी?
एकदम बढ़िया।
अच्छा, बड़े जल्दी में दिखने लग रहे, दुबई जाने लग रहे होगे?
ना, मैं नेपाल जा रहा हूँ भाई जी, नेपाल।
अच्छा, तो आपसे जानना चाह रहे थे हम, जो दुबई के अंदर ये बारिश हुई है, इस तरीके से जो है सारा एयरपोर्ट भी आपने वीडियो देखी होगी, सारा डूब रहा है, वहाँ पर जो है जहाज भी नहीं उतरने लग रहे, ना फ्लाई करने लग रहे हैं।
हाँ, हाँ।
तो किस प्रकार का षड्यंत्र मान रहे हो आप इसमें?
मेरा क्या है अजय भाई, आप लोगों को मैंने शायद बहुत टाइम पहले बताया था एक बात कि बारिश और सूखा, बाढ़, ये सारी चीज़ें आप अपनी मर्जी से करवाने की टेक्निक इन लोगों के पास बहुत पहले से है। ये 1940s के दौर से है और इसकी मदद से इन लोगों ने काफ़ी सारा वेदर कंट्रोल कर लिया है। इस टेक्नोलॉजी को बोलते हैं हार्प टेक्नोलॉजी, और हार्प टेक्नोलॉजी की मदद से ये लोग पूरे वेदर को कंट्रोल करते हैं, जिसमें जब चाहें जहां चाहें जैसा मर्जी, जैसे अकाल ले आएंगे, बाढ़ आ जाएगी, सूखा आ जाएगी, कुछ भी ले आएंगे। ये इस पर लगातार काम करने लग रहे हैं और हम लोगों को जगा रहे हैं कि भाई अपना दो साल का अनाज कम से कम बचा लियो, आने वाले टाइम में आपके बच्चे भूखे मरने तय है नहीं तो।
अच्छा, टेक्नोलॉजी कोई भी हो वो एक इंसान के लिए सुख के लिए बनाई जावे ताकि उनको सुख सुविधा मिले, अच्छी जो है फैसिलिटी उपलब्ध हो, लेकिन इसका
नहीं ना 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 ये बहम है भाई तारे कि इस इंसान के सुख के लिए बनाई जावे। टेक्नोलॉजी बनाई जाती है जो टेक्नोलॉजी को बनाता है उसके प्रॉफिट के लिए। इंसान को जो परमात्मा ने दिया है, दुनिया का धरती का कोई और जीव उस चीज़ का इस्तेमाल नहीं करता जो उसको परमात्मा ने नहीं दी। उसका सबसे बड़ा फ़ायदा पर्यावरण को यह होता है कि इंसान के अलावा दूसरा कोई जीव धरती के पर्यावरण को ख़राब करने में कोई भूमिका अदा नहीं करता। सिर्फ एक इंसान है जिसकी वजह से बाकी जीवों का जीना मुश्किल हो रखा है। खेत के सारे कीड़े मार दिए, चिड़िया नहीं दिखाई देती अब आजकल, कुछ भी नहीं दिखाई देता, पेड़ सारे ख़त्म कर दिए, गर्मी ज़रूरत से ज़्यादा बढ़ गई, और कहीं हो कुछ हो आज है, कहीं कितने लोग मर गए, कहीं कितने लोग मर गए, रोज़ का ड्रामा कर रखे हैं इन लोगों ने। तो ये काम सिर्फ इंसान ही कर रहा है, और वो इंसान में भी इंसान आप और मैं नहीं कर रहे हो, ये काम कर रहे हैं वो लोग जो बेसिकली साइंस को कंट्रोल करते हैं, जो बेसिकली पैसे को कंट्रोल करते हैं, जो सत्ताओं को कंट्रोल करते हैं, और वो सिर्फ अपनी सत्ता को बरकरार रखने के लिए वो कुदरत को कंट्रोल करने की कोशिश में है। ये बहुत खतरनाक चीज़ है।
अच्छा, ये सिलसिला डॉक्टर साहब कब तक चलता रहेगा? आपका क्या मानना है कि हम जो है कब तक जो है समाज को जागरूक कर पावांगे, कब तक लोग समझ जाएंगे कि भाई ये सौदा न्यू चल रहा है, इसका न्यू समाधान होगा?
देखो, समस्या का बेरा लग जाओ लोगों ने, समाधान अपने आप हो जाएगा। क्योंकि हम बहुत टाइम से एक बात करते आ रहे हैं कि ना समझी ही समस्या है और समझ ही समाधान है। समझ आ जाएगा ना जिस दिन, उस दिन तो सारा खेल ही खत्म हो जाएगा। उस दिन तो इनके पल्ले कुछ रंदा ही नहीं, सारे के सारे षड्यंत्रकारियों के साथ में। तो इसलिए हम जहाँ जहाँ पहुँच रहे हैं वहाँ लोग समझ रहे हैं। अब ज़रूरत है एक वेव बनने की, अब ज़रूरत है एक लोगों के अंदर इतनी जागरूकता आने की कि लोग बाग बड़े सिरे मतलब एकदम से बदलाव लेके आए और इनकी ये जो पिलर इन्होंने खड़े कर दिए हैं, नकली पिलर जो सत्ताओं ने, उनको ध्वस्त करने का काम करें।
अच्छा जी, शुरुआत आपने करी थी दुबई के अंदर बारिश की, आपका क्या कुछ कहना है उस बारिश के बारे में, उस बाढ़ के बारे में, उस प्रलय के बारे में? क्या ये कुदरती है या फिर कराया गया?
नहीं नहीं, प्योर तरीके से ये हार्प टेक्नोलॉजी से, क्लाउड सीडिंग से किया जा रहा है। आसमान के ऊपर मैं बचपन से देख रहा, बचपन में क्या होता था, हफ्ते दस दिन में एक बार वो एक जहाज सा जांदा, उसके पीछे धुआं सा छुटता जांदा, लोग सोचते ये रॉकेट है, हम भी मारते भी नहीं सिखाया गया, हमारे बड़े ने बताया रॉकेट है।
रॉकेट। हाँ,
ये पता लगा बड़ा हुए पीछे कि वह रॉकेट नहीं थे, असल में वह क्लाउड सीडिंग थी। वह ले भाई न रखी, वो क्लाउड सीडिंग थी और उस क्लाउड सीडिंग की मदद से वो मनचाही बारिश करवाने का एक आ, मतलब यंत्र है।
तरीका है यंत्र।
उसमें क्या आता है, कुछ जैसे आर्सेनिक डाल दिया, लेड डाल दिया, जिससे आदमी को कैंसर होए, स्किन की बीमारियां होए और उसकी फसलें खराब हों और यहाँ बीमारियां फैलें और ऐसी बारिश हो जहाँ वो चाहते हैं उस टाइप की, तो वो सब करने के लिए ये सब किया जाता है। तो वो जो क्लाउड सीडिंग है, अब मालूम पड़ता है कि उसके लिए बाकायदा इन लोगों ने ये जो एयरपोर्ट और हवाई जहाज़ की टेक्नोलॉजी आम इंसान की पहुंच से बाहर क्यों है, सरकारों के कंट्रोल में क्यों नहीं है, ये क्यों प्राइवेट ही हाथों में है? क्योंकि वहाँ से वो जो कर रहे हैं वो सिर्फ उन्हीं को पता है और कई बार तो ऐसा लगता है कि सरकारों को भी कुछ नहीं पता है इसके बारे में।
अच्छा, कई बार क्या हुआ डॉक्टर साहब, कई बार क्या हुआ, हमेशा नहीं हुआ है, अगर आप किसी चीज़ के प्रति जागरूक हो गए तो अपने कोई आंदोलन करना पड़ गया या फिर कोई प्रदर्शन करना पड़ गया, उसके लिए लोगों की जरूरत होती है। लोगों में सबसे पहला तो आओगे अपने गरीब तबके के जो है लोग, फिर आओ किसान। अगर किसान इकट्ठा हुए, अगर लाखों संख्या में किसान इकट्ठा हो गए, आपके कहने के अनुसार, आपके कहने के अनुसार कुदरत को जो है कंट्रोल कर लिया गया है, नेचर को जो है कंट्रोल कर लिया गया है, अपनी मर्जी से सूखा गिरवा सकते हैं, अपनी मर्जी से बरसा सकते हैं।
बिल्कुल।
अगर लाख किसान इकट्ठा हुए तो सूखा गिरवा देंगे, फिर उनको आगे आंदोलन करने की हिम्मत ही नहीं बचेगी।
ये तो होना ही है वैसे भी, ना इकट्ठे हुए तो भी होएगा, ये तो तय है, तो डिज़ाइन में तो मैं आपको पहले से बता रहा हूँ, दो हज़ार तेईस तक इन लोगों ने आपकी सारी चीज़ों पे ते समावित जो स्वामित्व है सारी चीज़ों का, ज़मीन का, डांगरा का, मकान का, गाड़ियों का, सब का इन्होंने छीन लेना है। या तो वो आपकी गाड़ियां जब्त करने लग रहे, देखो ना टेस्टिंग क्या कर रहे हैं, चुनाव चलन लग रहे, चुनाव आचार संहिता चल रही और कह रहे हैं करनाल तक आगे डीजल की गाड़ी नहीं लेके जा सकते दस साल तक फालतू पुरानी, पंद्रह साल तक पुरानी पेट्रोल की गाड़ी नहीं लेकर जा सकते। आपकी गाड़ी और जपतियां करने लग रहे, उस गाड़ी में किसी की दस हज़ार चल रही, किसी की बीस हज़ार चल रही दस साल में, किसी की पचास हज़ार चल रही। मेरी गाड़ी पाँच लाख किलोमीटर चल रही है, वो उसको कुछ भी नहीं बिगड़ रहा। उसकी सीट थोड़ी प्रदूषण करा है या बॉडी थोड़ी प्रदूषण करा है, टायर थोड़ी प्रदूषण करा है, इंजन करता होगा, उस इंजन में टेक्नोलॉजी क्यों नहीं लांदे?
मतलब वो स्वामित्व छीनने का खेल है। इसके बाद अगली चीज़ों का है, फिर उसका आगे मतलब डांगरा का है कि आ, आ, आपने पता होगा कानून पास हो लिए अहमदाबाद उसमें गुजरात में हो लिया, राजस्थान में हो लिया, एक तो फालतू गाय नहीं पाल सकते आप शहर में रह के, आपका डांगर बाहर नहीं हो सकता, आपको कुत्तों का रजिस्ट्रेशन करवाना पड़ेगा, मतलब आप कितने कितने ग्राम हगते हो इसका भी रजिस्ट्रेशन कराना पड़ा करेगा। ये तो इस टाइप का लेकर आने लगे आप इनकी मर्जी के बिना कुछ नहीं कर सकते, ये लेकर आने लग रहे और आप करने लग रहे, गुलाम होने लग रहे धीरे धीरे। तो लाख किसान के तो, तो पचास लाख हो जाओ, इकट्ठे होने तो नहीं बनता, भीड़ तो नहीं होता। ये तो कितने तेरह तेरह महीने तक पढ़े नहीं रहे थे किसान यार, कि, किसने सुनी? उसके बाद भी एमएसपी पे कुछ भी नहीं बना, सिर्फ एक तीन कानून में जो उनसे दिए थे वो वापस लिए। मतलब जो तेरह महीने पहले सिचुएशन थी, हजारों करोड़ रुपया फूकने के बाद सिर्फ वापस उड़े ले आके खड़े कर दिए, बिना जागरूकता हुए, बिना असली खेल को समझे आप इनको नहीं हरा सकते। असली खेल समझना पड़ेगा, जागरूक करना पड़ेगा एक एक आदमी, और उन षड्यंत्रों को आपकी रसोई से, आपके खेत से ही जीता जा सकता है। न्यू थोड़ी ना इकट्ठे हो जाएंगे तो आंदोलन कर देंगे तो हो जाए ना, ये आंदोलन आपको चौबीस घंटे आंदोलन में रहना पड़ेगा, ऐसा आंदोलन है। आपको अपनी शिक्षा, स्वास्थ्य, न्याय, राजनीति और खेती में से पैसा निकालना पड़ेगा। आपको जल, जंगल, जमीन, जानवर का हक गांव को देना पड़ेगा, अगर लेना पड़ेगा अपना जमीन। सरकार ने अपने नाम जमीन कर ली, वापस अपनी जमीन लेनी पड़ेगी भाई। ये शामलात की, चोड़ की, चपाड़ की, सारी जमीन अपने नाम कर ली। ये कौन सा तरीका होया कि लोगों ने अपनी दान दी हुई जमीन पे ये अपना अधिकार जमान लाग रहे हैं।
अच्छा जी, आपने ज़मीन का जिक्र कराया, ज़मीन का जिक्र करते दिमाग में आई राजस्थान के एक इलाके में जो है ज़मीन धस गई है, नीचे चली गई है, पता नहीं वो बीस फुट गई है, दस फुट गई, कितनी इसी के आसपास जा रही नहीं वहाँ, मतलब नीचे गर्क हो गई है किस्म का क्या करें। तो इस तरीके की जो है वहाँ पर स्थिति क्रिएट हो रही है और धारा एक सौ चौवालीस भी जो है गवर्नमेंट ने वहाँ लगा दी है। तो इस पर आपका क्या कुछ कहना है कि भाई हाँ मान लिया सूखा गिड़वा सका है सरकार, बारिश करवा सका है, बाढ़ लिया सका है, लेकिन वो जमीन धसना कौन सा षड्यंत्र का हिस्सा है डॉक्टर साहब बताओगे?
अच्छा, पानीपत ले गए और दिल्ली तक की टनल बना दी, सारा दिल्ली खोखला कर दिया मेट्रो के नाम पे, सारे शहर ना खोखला लाग रहे करण, सीवरेज बनाने लाग रहे, जो जमीन में कोई भवन नहीं बन सकता वहां बड़े बड़े पुल पिलरा पे खड़े करने लाग रहे। ये और, और क्या होगा षड्यंत्र? आपको ट्रैवल करने की जरूरत क्या है? आपके गांव में अगर स्कूल हो, आपके गांव की शिक्षा हो, वहीं पर रोजगार मिलता हो और बालक ने उसकी पूरी इज्जत मिलती हो, उस वही इज्जत लेने खातर तो जावे हो। अब शहर में पढ़ने वाले की इज्जत ज्यादा, शहर में रहने वाले की, बढ़िया कपड़े पहनने वाले की ज्यादा, ब्रांडेड पहनने वाले की ज्यादा, बड़ी कार वाले की ज्यादा। समाज में ये कल्चर किसने करा? ये तो सरकार ने करा होगा कि भाई इसकी इज्जत करनी, इसकी नहीं करनी। आदमी की आदमी इज्जत नहीं कर रहा, मतलब पैसे की इज्जत कर रहे हो, पदों की इज्जत कर रहे हो, तो यो खेल क्यों कर चल रहे हो? यो षड्यंत्र का हिस्सा है मेरे दोस्त कि ब्याह ही नौकरी वाला क्यों है? पहले नौकरी वाला ना जलील करा करते ये तो नौकर है, यो सरकार का नौकर है, यो कंपनियां का नौकर है।
नौकर है,
नौकर तो नौकर है, नौकर की क्या औकात है, लेकिन नौकर सिर पे बिठा लिए।
नौकर ने कहा ना तुमने तो इंजेक्शन लगवाने पड़ेंगे, नौकर ने कहा ना जो हम कमाने करना पड़ेगा, तुम यहाँ नहीं जा सकते, याड़ा नहीं बैठ सकते, एक सौ चौवालीस ला दी, एक पांच तो फालतू आदमी नहीं इकट्ठे हो सकते, एक सौ चालीस करोड़ लोग में पांच तो फालतू आदमी नहीं इकट्ठे हो सकते और तुम मुकदमा कर दोगे। और नौकर कह रहा है यह बात, देखो कमाल की बात, वो प्रधानमंत्री नौकर, डीसी नौकर, एसपी नौकर, और वह नौकर मालिक तेनू कह रहे तू खड़ा नहीं हो सकता यार। यह तो तंत्र है। और किस षड्यंत्र होगा भाई, जब मालिक की चलनी बंद हो जाए, मालिक का लठ लाग गए और उससे कहे कि तू अपनी जमीन पर नहीं खड़ा हो सकता, तू अपनी जमीन पर ट्रैक्टर लेकर नहीं जा सकता, तू अपनी जमीन पर इकट्ठा नहीं हो सकता, और नौकर जो है वो मौज करे, उसको बड़ी बड़ी कोठियां मिले, उसको सारा कुछ मिले, और षड्यंत्र किसने कहा भाई, मेरे तो समझ में नहीं आती बात।
षड्यंत्र आपने बता दिया, ठीक है, क्या करा भाई इस चीज ने, लेकिन एक बात कई जगह पे बैठा हाँ सर्वे कर रहे हैं आजकल हम, तो किसाना के पास बैठा नहीं, वो को अरे भाई पढ़ लिख के ना कड़िए लिकड़ जो, कड़िए नौकरी लाग जो, कड़िए किम किम काम धंधा टोलो, बोले खेती तो आखिरी हथियार है। क्या आपने लागे खेती आखिरी हथियार?
हाँ, पर ये आप लोगों के दिमाग में बिठा दिया। आप तो, तो कहें नौकरी कर लो और खुद अपनी औलाद ने तो नौकर ना लांदे हो अडानी अंबानी, और उसने तो खेती चाहिए आपकी, उसने तो आपकी जमीन चाहिए, और वो आपको कह रहा है, मतलब जो जमीन का मालिक है वो ये कह रहा है कि जमीन में कुछ नहीं धरा, और उसने बिहार का आदमी अड़ा नौकरी करना आवा है, काम धंधा करना आवा है, और बिहार के आदमी ये बिहार में जाकर हजारों एकड़ जमीन लेने लग रहे, ये हसदेव के जंगल काटने लग रहे, मारता कम है कि तुमने पर्यावरण प्रदूषण फैला दिया, अपने आप लाख लाख एकड़ जमीन काट के जंगल काट दिए, फद्दू बना रहे हैं, बेवकूफ बना रहे हैं, पब्लिक का पागल समझ रहे हैं, तो पागल ही बना रहे हैं। वो जो गांव के आदमी थे, खेती कमजोर करी गई, उसको तोड़ा गया, खेती जो आदमी खेती करे उसको तोड़ा गया है प्लानिंग के तहत, ताकि अपनी औलाद को खेती से दूर करे और उसकी औलाद जमीन की लड़ाई ना लड़ पाए। इसीलिए हम लोगों को खेती वाले को कोई सुविधा नहीं मिलेगी, नौकरी वाले ने लोन भी जल्दी मिलेगा, ब्याह भी तोड़ा होएगा, शहर में सारी सेटल होने का मौका मिलेगा। अस्सी परसेंट टैक्स इकट्ठा हुआ गांव में तय, और अस्सी परसेंट विकास के लिए पैसा अलॉट हुआ शहर को, शहर बदलने लाग रहे, गांव ने शहर में मिलान लाग रहे, नगर पालिका बनाने लाग रहे, गांव को शहर की तरह पर विकसित करने लाग रहे। शहर नरक है इस धरती के, बचाना हो तो गांव बचा लो, और नहीं तो भाई साहब गांव बचेगा तो देश बचेगा, नहीं तो कोई कुछ नहीं दे रहा भाई साहब, मैं बताने लग रहा हूँ। इसलिए आप लोगों के सामने ये षड्यंत्र रखा गया है कि भैया खेती में कुछ नहीं धरा। असल में खेती में सब कुछ है। एक इंडस्ट्री बता दो जो जमीन के अलावा होंदी हो, सोना, कोयला, लोहा, एल्यूमिनियम, पित्तल, तांबा, जस्त, अलोए, गाड़ी, कपड़े लत्ते, खान का पीण का, कोई इंडस्ट्री है ही नहीं जो जमीन तो बाहर होंदी हो। जमीन ही है असली पूंजी। और वो कागज के नोट छाप के, नकली नोट छाप के, एक नोट छापने का तीन रुपये खर्चा हुआ है, और आपने मैं पाँच सौ रुपये में बेचा हूँ नोट, और आपकी असली जमीन ले लें। ये आपने कहोगे जमीन के रेट पाँच करोड़ हो गए, चाहे दस करोड़ हो, जो छापने तो उन्हें दस पकड़ा देंगे, और फिर थोड़ी देर में कह देंगे बैंक लूट के बंद हो गए, और कानून बना दे पाँच लाख तो ऊपर जो है आपने मिला को नहीं, पाँच लाख मिलेगा कम से कम, गारंटी सरकार की पाँच लाख की है। ये न समझो भाई साहब,
ये बात पब्लिक थी समझाने खातिर डॉक्टर साहब देखो पंद्रह बीस मिनट में तो उचित नहीं है, पंद्रह बीस मिनट में आप समझा नहीं सकते, बता नहीं सकते, लेकिन सरकार ने जो ये षड्यंत्र करया, सरकार ने जो ये सारा तामा जामा रचा, प्रोपगेंडा रचा, इसको पब्लिक तक समझाने में, पब्लिक के दिमाग में बांटने के लिए पूरा फिट बिठा दी।
तो उस चीज़ में आप समझा कर अगर मान ले आपने किसी की कोई बात समझानी है अगर उसको बात समझ में नहीं आई तो समझानी का दिक्कत है ना कि समझनी है मैं। तो इसका मतलब आप ही तक समझा नहीं पाने लग रहे तो आपने थोड़ा बदलाव करने की ज़रूरत है किसी न किसी तरीके से समझाने में।
ना भाई ना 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 जहाँ जहाँ हम पहुँचे हैं जय हर आदमी ने समझ में आई है ऐसी बात नहीं हर आदमी ने कोई है ही नहीं जो ना समझना तैयार हो।
हम्म। हर आदमी समझ में आई है। हम्म।
हम पहुँचे कम लोगों तक है क्योंकि मेन स्ट्रीम मीडिया अपन दिखावे को नहीं और इनके पालतू कुत्ते जो हैं वह कुछ कुछ लिख दे रहे हैं तो वो थोड़ा सा हमारे को सेट बैक और थोड़ा सा बैक एंड बजावे।
हम्म। हम्म।
गाँव के आदमी का जिस दिन पूरी तरह से समझ मान ला कर वो उठने लग रहे ना वो सब हो जाएगा ठीक कोई दिक्कत को नहीं है।
हम्म। हम्म।
नो कोई बड़ी बात नहीं हम वो टीम तैयार करने लग रहे हैं जो लोगों तक पहुँच कर उन्हें समझावे।
हम्म।
समझाने वाले की दिक्कत है और समझाने वाले आदमी कम है हमारे पे रिसोर्सेज नहीं पैसे नहीं कुल और कुछ है नहीं सौदा।
हम्म।
तो जब कुछ नहीं है तो इसीलिए तो फिर मतलब वो सारी समस्या नहीं आने लग रही ना हमने मक्के मार द्वारा रिसोर्सेज को नहीं। जब हमारे द्वारा रिसोर्सेज होंगे तो हम पता नहीं के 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 कर कर देती तो।
अच्छा सरकार ने जो नेचर के साथ छेड़छाड़ करी है बात समझ में आई डॉक्टर साहब।
हाँ हाँ।
लेकिन अब की बार जाड्या में एक चीज़ देखी है हमने बारीक के देखिए ऑब्जर्व करे हम जब बैठा नहीं खेत में किते तो जितने भी नीम के पेड़े दिखे नहीं वो नीम के पेड़े जड़ के ना जो है किस्म राख होया कर है और राख टाइप हो गए यानी कि सूख के बढ़ गए किसी साल नहीं होया था ऐसा।
हाँ हाँ।
लेकिन इस साल नहीं बताओगे जाडा ज़्यादा था और वह किसी हिसाब से भी हो लेकिन वह नीम के पेड़े जो है जड़ के ना उसमें भी उसमें भी कोई समस्या आई है इस तरह की कोई छेड़छाड़ करी हो?
कोई ऐसा नहीं। थोड़ा आगे करूँगा साथ में ले ले। देखो मैं बताऊँ क्या सिर्फ़ नीम में नहीं जो जो चीज़ें प्रकृति के साथ छेड़खानी हुई ना जब तो उस छेड़खानी में क्या होया सीन?
हम्म।
सॉरी मैंने एक्चुअली हमने फ़्लाइट पकड़नी है इसलिए दूसरी गाड़ी में सामान बदला था।
हम्म।
तो यह गाड़ी आगे कर दिया।
कर दो।
तो आ, फिर दूसरी वह लेके जाऊँगे वह खड़ी कर दूँ मैं क्यों खड़ी करनी है कोई है को नहीं आ तो फिर क्या हुआ ये ये जो समस्या आई ना या उन्हीं लोग वहीं पे आई है जहाँ पर बेसिकली ऊपर वाले जो पत्ते हैं ना सिर्फ़ वह खराब हुए हैं।
कोई नहीं। हम्म। हम्म।
तो ये हम जब गए थे कृष्ण जाखड़ हैं अपने राजस्थान के उनका फार्म है पूरा बड़ा उनके फार्म पर हम देखने गए थे पूरा खेल उन्होंने बताया भाई ये सिर्फ़ नीम के ऊपर आ रही है और ऊपरले पत्ते पर आ रही है यह बीमारी।
हम्म। हम्म।
तो इससे साफ़ दिखाई दे रहा है कि जो ऊपर तक केमिकल छिड़के जा रहे हैं ना उसका असर था ये असल में। नीम बहुत ज़बरदस्त जड़ी बूटी है ज़बरदस्त जड़ी बूटी।
हम्म हम्म ज़बरदस्त।
और कुछ ओरिजिनल नीम बचे हुए हैं पुराने। ये उन्होंने सिर्फ़ उन्हीं पे अटैक किया पुराने नीमा पर असर होया ये नया पे को नहीं होया जो नए जेनेटिकली मॉडिफाइड उन पे नहीं होया।
हम्म। हम्म।
तो इसीलिए वो जेनेटिकली मॉडिफाइड देना चाहते हैं और असली बीज आपसे छीनना चाहते हैं।
हम्म।
तो असली असली जो पौधे होंगे ना जो पुराने असली बीज हैं चाहे खेत चाहे अनाज का होया चाहे उसका होया वो अगर किसान के पास हुए तो उनके षड्यंत्र से पार पा जाएगा किसान।
हम्म।
और वह नहीं हुए तो फिर फंसेगा पक्का।
ठीक है आपकी सारी बात प्रॉपर समझ में आई डॉक्टर साहब। आ, आ जाओ आगे आ जाओ भाई साहब। आप एक काम करो कैमरे कैमरे वाले भाई साहब पीछे बैठो मन्ना आगे बैठने दो। ये सारी सारी बात प्रॉपर करते चलेंगे।
अच्छा न्यू बताओ डॉक्टर साहब, चाबी कहाँ गई?
चाबी कड़ गई। चाबी थी यहाँ।
चाबी, चाबी ले आओ। तो भाई आपका क्या कुछ कहना सारे के सारे भाई जरूर बताइए, क्योंकि बिरा के है बात के है, बात अवेयर करने की है भाई। आपने समझ में कितना आने लग रहा है। देखो हम जबाड़ा पढ़ पढ़ कर ये बात बताए जाओगे, सिखाए जाओगे, बार बार कहीं जाओगे, हम न्यू है न्यू है न्यू है, लेकिन आपके दिमाग तक, तक हम कितना पहुंच पाने लग रहे हैं, आप तक कितना पहुंच पाने लग रहे हैं, हमारी पहुंच कितनी हो रही है, ये सारी की सारी बात जरूर करांगे। अच्छा न्यू बताओ डॉक्टर साहब, ये जितनी पब्लिक देखनी है आपने, जितने भी लोग देखने लग रहे हैं, ये फोन कर कर के मेरे पास दिन रात सवेरे चार बजे फोन बाजने शुरू हो है, रात ने एक दो बजे इतनी बाजा है।
हाँ जी, खिड़की बंद कर दे भाई। हाँ। हाँ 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 हाँ
नु बताओ डॉक्टर साहब से संपर्क कैसे हुआ है, इन तक बातचीत कुकर करा, ये चीज समझण खातर हम कड़ा आवा, के के ट्रेनिंग लेवा।
भाई हमारी हमारी तीन दिन की ट्रेनिंग हुआ अगर जनता सरकार मोर्चा की, जिसमें हम पूरा षड्यंत्र समझाया अगर कि षड्यंत्र के है, क्यों कर इसका पेंडा छूटेगा, बचोगे क्यों कर, अपनी औलादा ने क्यों कर बचावांगे, उस पूरे षड्यंत्र की पोल खोल के ना।
हम्म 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 हम्म
तो आप लोग वह ज्वाइन कर सकते हो और उसके लिए पचानवे अठारह सत्रह डबल जीरो डबल जीरो पर कॉन्टैक्ट करना पड़ेगा आपने, उस पर मैसेज कर दो और साथी फिर आपके पास कॉल कर लेंगे, या मिस्ड कॉल करोगे तो उसी पे भी काम चल जाएगा।
हम्म हम्म हम्म
पचानवे अठारह सत्रह डबल जीरो डबल जीरो उस पर करोगे तो आ, साथी कांटेक्ट करके आपने बता देंगे अगली ट्रेनिंग कहाँ है। अभी फ़िलहाल के लिए मैं बता देता हूँ, हमारी अगली ट्रेनिंग रतलाम में है। रतलाम की ट्रेनिंग है हमारी उनतीस तीस अप्रैल और एक मई, ये तीन दिन की। अभी मैं अभी के लिए नेपाल की है, नेपाल में जा रहा, जनता सरकार मोर्चा नेपाल में बन रहा है वहाँ, तो इंटरनेशनल हो लिया है बापा। तो, तो नेपाल की ट्रेनिंग अभी करने जा रहा हूँ दो दिन की, आते ही रतलाम जाऊँगा, रतलाम से आते ही फिर उत्तराखंड में है झिबरेहेड़ी के पास, और फिर उसके बाद उत्तराखंड के बाद फिर उदयपुर में है।
हाँ, क्या बात है। हाँ। हम्म हम्म
उदयपुर के बाद अगली ट्रेनिंग होगी तो आपको खबर कर देंगे। नौ से पंद्रह सेकंड लेवल की ट्रेनिंग है, उसमें सिर्फ वही लोग एलिजिबल हैं जो पहली लेवल की कर ली जिनने, तो वो सेकंड लेवल वाली में इस पूरे षड्यंत्र को समझाने का और उसका पूरा वो नॉलेज हम देवांगे।
जी डॉक्टर साहब, एक जो शुरुआत करी थी जिस तरह अपन है, आखिरी सवाल ना उसे तो जोड़ना चाहूंगा, आखिरी सवाल ना इस तरीके से जोड़ना चाहूंगा कि भाई जो दुबई वाला मैटर मैंने शुरुआत करी थी भाई, सवाल पूछना शुरू करा था, तो ये उनका गला इतनी बुरी बन रही है, वो इतने परेशान हो रहे हैं, मीम है और बाढ़ आ गई, इतनी महंगी महंगी उनके साधन जो है खराब हो गए हैं और इतना ज़्यादा नुकसान हो गया है, तो ये उनके लिए समाधान क्या हुआ है और उस जो इतना बड़ा नुकसान जो है उसने भुगतना पड़े, उसका भरपाई कौन कर पाओगा?
हाँ हाँ। भरपाई कौन नहीं करता, आदमियां नहीं करनी पड़ेगी, आपस में मिलकर नहीं समाज खड़ा होएगा। ये लोग ऐसी सिचुएशन, यहाँ से यहाँ से बटन दबेगा ऊपर, समाज खड़ा हो जाएगा, ये ऊपर बटन दबेगा। अच्छा यार मैं चढ़ाऊँ, चढ़ गया, चढ़ गया। तो जो वह है ना भरपाई, वह तो करेगी जनता आपस में मिलकर ना। अगर आपने यह समस्या फिर से समझ उसके ऊपर लगा दी ना कि सरकार करे, तो सरकार के ऊपर जो डिपेंडेंट हो जाएगा ना उसकी तो गुलामी तय है।
तय है।
हाँ, तो सरकार की डिपेंडेंसी से ही निकालना है, यही पर्पज है जनता सरकार मोर्चा का कि समाज अपनी व्यवस्था खुद तय करे। समाज अपनी व्यवस्था नहीं करेगा ना तो कुछ नहीं है, कोई रास्ता नहीं।
चलो बहुत बहुत धन्यवाद डॉक्टर साहब, आपने समय देने के लिए बहुत बहुत।
धन्यवाद।
चलो भाई।